जय हिंद। आज हम लोग देखेंगे manav vikas क्या है। ठीक है, तो ध्यान से देखेंगे manav vikas है क्या, कि manav vikas में मुख्य चीज़ क्या होनी चाहिए। तो manav vikas में विकास करने के लिए, मानव को विकास करने के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा, सशक्तिकरण के अवसरों की वृद्धि की प्रक्रिया, बस ये होनी चाहिए। बस manav vikas खुद ब खुद करना शुरू हो जाएगा। तो चलिए इसे हम डिटेल जानते हैं कि manav vikas स्वस्थ भौतिक पर्यावरण से लेकर आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक स्वतंत्रता तक सभी प्रकार के मानव विकल्पों को सम्मिलित करते हुए लोगों के विकल्पों में विस्तार और उनके शिक्षा, स्वास्थ्य सेवाओं तथा सशक्तिकरण के अवसरों में वृद्धि की प्रक्रिया है। और अगर इन सारी चीज़ों को एक साथ कर लिया जाए तो manav vikas कहलाएगा। ठीक है, आगे आप ध्यान देंगे कि इस प्रकार लोगों के विभिन्न प्रकार के विकल्पों की श्रेणी में विस्तार manav vikas का सर्वाधिक सार्थक पक्ष है। यानी manav vikas होने में अधिक सार्थक जो है सो पक्ष माना जाता है। लोगों के विकल्पों में अनेक प्रकार के अन्य मुद्दे हो सकते हैं, यानी कि हर लोगों का अलग-अलग सोच होता है, अलग-अलग काम करने की उसकी चाहत होती है, तो उसके विकल्प जो है सो अनेक प्रकार के अन्य मुद्दों पर, अलग-अलग मुद्दों पर हो सकते हैं। किंतु दीर्घ और स्वस्थ जीवन जीना, दीर्घ यानी लंबे और स्वस्थ जीवन जीना, शिक्षित होना और राजनीतिक स्वतंत्रता, गारंटीकृत मानवाधिकारों और व्यक्तिगत आत्मसम्मान से युक्त शिष्ट जीवन स्तर के लिए आवश्यक साधनों तक पहुंच जैसे manav vikas जो है कहलाती है। ठीक है, तो I hope कि आपको ये अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा।